हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी के लिए हाई स्कूल विद्यार्थियों हेतु बोर्ड परीक्षा की तैयारी संबंधी महत्वपूर्ण सुझाव। फ्रेंड्स, पहली बार ऐसा हुआ है कि बोर्ड ने स्वयं विद्यार्थियों के लिए एक नोटिस जारी करके ये बता दिया गया है कि प्रत्येक विषय के लिए, जैसे आपका हिंदी विषय, विज्ञान, मैथ, इंग्लिश और सामाजिक विज्ञान जैसे विषयों में क्या पढ़ना है और किन बातों का ध्यान देना है और बोर्ड के कॉपी में प्रश्न का आंसर लिखते समय किन बातों का ध्यान देना है, इसके बारे में बोर्ड ने पहली बार नोटिस जारी करके आप सभी को बता दिया है। तो फ्रेंड्स, इस नोटिस को आप अंत तक जरूर देखिएगा कि इस नोटिस में आप सभी के लिए मुख्य पॉइंट क्या बताया गया है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला पॉइंट बताया गया है कि माध्यमिक शिक्षा परिषद की आधिकारिक जो वेबसाइट है U P M S P dot E D U dot in पर पाठ्यक्रम एवं मॉडल प्रश्न पत्र उपलब्ध, उनका भली भांति अध्ययन करें। फ्रेंड्स, यहाँ पे पाठ्यक्रम और मॉडल जो प्रश्न पत्र है उसके बारे में बताया गया है। फ्रेंड्स, जो मॉडल प्रश्न पत्र का आप जरूर हल कर लीजिएगा। आपका जो प्रश्न पत्र बनेगा आपको मॉडल प्रश्न पत्र जैसा ही बनेगा, इसलिए आप मॉडल प्रश्न पत्र को एक दो बार देख लीजिएगा कि कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का पूछा गया है, उसी के अकॉर्डिंग आपका प्रश्न पत्र बनेगा। देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला पॉइंट बताया गया है कि विद्यार्थी अपनी स्वयं की समय सारणी अवश्य बनाकर पढ़ें, जिससे सभी विषयों के निर्धारित पाठ्यक्रम की पुनरावृत्ति हो सके। फ्रेंड्स, इसमें बताया गया है कि आप अपने टाइम टेबल से पढ़ाई करें। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी के लिए बता दें कि आप सभी को एक टाइम टेबल का वीडियो हम अपलोड कर देंगे। उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आप यदि पढ़ाई करते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में टॉप कर जाएंगे। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट आपका है, यदि किसी भी विषय में कोई टॉपिक या अवधारणा स्पष्ट न हो तो उसे समय विषय अध्यापक से संपर्क कर समझ लें। फ्रेंड्स, यदि किसी भी टॉपिक में आपको कोई भी डाउट होता है तो अपने अध्यापक से संपर्क करके उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं। इसके बारे में देखिए, अगला पॉइंट है, पुनरावृत्ति के साथ साथ समय का प्रबंध अवश्य करें। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद के वेबसाइट पर उपलब्ध अपने विषय से संबंधित मॉडल प्रश्न पत्रों को निर्धारित समय में हल करने का प्रयास अवश्य करें। देखिए फ्रेंड्स, आपको इसमें बताया गया है कि जो मॉडल पेपर है उसको आप एक निर्धारित समय में, जैसे आपका पेपर तीन घंटा का पेपर है, तीन घंटा पंद्रह मिनट का, तो आप तीन घंटा में प्रश्न पत्र को हल करने का प्रयास करें। ठीक है, देखिए आपका अगला पॉइंट बताया गया है फ्रेंड्स, कि विषय से संबंधित गुणवत्तापूर्ण शैक्षिक सामग्री वीडियो दीक्षा ऐप एवं माध्यमिक शिक्षा विभाग की यूट्यूब चैनल ई ज्ञान गंगा पर उपलब्ध विद्यार्थी उनसे भी सहायता ले सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, कहने का मतलब यह है कि जैसे वीडियोज हुआ, दीक्षा ऐप और माध्यमिक शिक्षा परिषद विभाग के यूट्यूब चैनल ई गंगा पर आप अपनी पढ़ाई भी कर सकते हैं, इसके बारे में बताया है। फ्रेंड्स यहाँ पे बताया है कि प्रश्न पत्र दो खंडों में विभाजित है। खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे पूछा जाएगा और खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया है कि बहुविकल्पीय प्रश्नों का उत्तर जो ओ एम आर सीट है तथा वर्णनात्मक प्रश्नों के उत्तर परंपरागत उत्तर पुस्तिका पर देना है। फ्रेंड्स देखिए, आपको जो बहुविकल्पीय प्रश्न होगा ओ एम आर सीट में भरना है, ठीक है, और जो वर्णनात्मक होगा अपने उत्तर पुस्तिका पर उसको लिखना है, ठीक है। देखिए अगला पॉइंट यहाँ पे बताया गया है फ्रेंड्स कि ओ एम आर सीट को उत्तर सुनिश्चित हो जाने के बाद ही सावधानी पूर्वक भरे, ओवर राइटिंग एवं कटिंग ना करें। फ्रेंड्स इस बात का आप बहुत ध्यान दीजिएगा, जो ओ एम आर सीट पर आप भरेंगे उस पर सिर्फ एक बार ही घेरना है, ठीक है, एक बार ही इस पर ओवर ओवरलैप नहीं करना है, उस पर कोई कटिंग नहीं करना है, ठीक है। इन बातों का आपको बोर्ड के एग्जाम में ध्यान देना है। फ्रेंड्स फिर इसके बाद बताया गया है कि सर्वप्रथम प्रश्न पत्र को पढ़ लें, प्रश्न पत्र में दिए गए निर्देशों को अच्छी तरह समझने के पश्चात ही उत्तर लिखना प्रारंभ करें। फ्रेंड्स देखिए आपका अगला पॉइंट बताया गया, उत्तर पुस्तिका में प्रश्न पत्र में दी गई प्रश्न संख्या को ही अंकित करें, ठीक है। जैसे इसका मतलब ये हुआ कि जैसे आपको प्रश्न प्रश्नोत्तर संख्या इस तरह लिखना है, जिसका आंसर लिखना है वहाँ पर लिख दे, पहला का लिखना है तो पहला लिख के तब यहाँ पर आंसर लिखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए खंडवार प्रश्नों को उत्तर खंडवार ही लिखें, यानी जिस खंड का आप प्रश्न कर रहे हैं उसी खंड का ही आपको लिखना है, ठीक है। यानी कहने का मतलब जैसे प्रश्न खंड क का खंड मान लीजिए खंड ख का कर रहे हैं तो खंड ख इस तरह लिखिए, उस पर प्रश्नोत्तर संख्या एक है, दो है, तीन, इस तरह आपको लिखना पड़ेगा। आपका अगला पॉइंट है, यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रश्न पत्र में जिन प्रश्नों को उत्तर अस्पष्ट हो उसे पहले हल करें और समय नष्ट न करें। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स हर स्टूडेंट के लिए। जो प्रश्न का, जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा है उसका आंसर सबसे पहले देना है और जिसका नहीं आ रहा है उसका अंत में दीजिए, ठीक है। आपको कोई जरूरी नहीं है कि कदम एक तरफ से करना है, जिस प्रश्न का आंसर आ रहा है उसका आंसर आप दें, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका अगला पॉइंट बताया गया है कि देखिए यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे देखिए उत्तर पुस्तिका में कार्य स्वच्छ एवं स्पष्ट से, ये तो आपको सभी को पता है। यहाँ पे देखिए प्रश्न पत्र पूरा हल करने के पश्चात सुनिश्चित हो लें कि आपके द्वारा प्रश्न पत्र में अंकित सभी प्रश्नों का हल कर लिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आइए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है। देखिए कक्षा दस के लिए जब पहला आपका सोलह फरवरी को आपको पता है कि सोलह फरवरी से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट है। कब से स्टार्ट है फ्रेंड्स? सोलह फरवरी से।
फरवरी से, ठीक है, सोलह फरवरी से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट है। और पहला विषय क्या है आपका, हिंदी का है। फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें बताया गया है कि हिंदी विषय के अंतर्गत पद, गद्य, संस्कृत, खंड, व्याकरण, काव्य, सौंदर्य, खंड काव्य एवं निबंध सम्मिलित है। परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए समय को उचित प्रबंध करके संपूर्ण पाठ्यक्रम का एकाग्रतापूर्वक पुनरावृत्ति करें एवं विषय को रटने के स्थान पर भली भांति समझ कर पढ़ें। यानी कि आपको क्या करना है कि जैसे पद्य हुआ, गद्य हुआ, संस्कृति, खंड हुआ, व्याकरण, इसको रटना नहीं है। रटने के बजाय उसको आप समझ के उसको बार पुनरावृत्ति का मतलब होता है बार बार उसको पढ़ें, जिससे आप स्पष्ट रूप से एग्जाम में आप उसका आंसर दे सकते हैं। अब अगला पॉइंट है, देखिए आपको निर्धारित काव्य का अध्ययन करते समय कविता में निहित काव्य सौंदर्य के तत्वों जैसे रस, छंद, अलंकार को रेखांकित करें और परिभाषा परिभाषा एवं उदाहरण। देखिए आपको जो पढ़ना है, रस को पढ़ना है, छंद पढ़ना है, अलंकार पढ़ना है और उसका परिभाषा के साथ साथ आपको उदाहरण भी पढ़ना है, ठीक है। आपका अगला पॉइंट बताया गया है कि गद्य के अंतर्गत लेखकों की रचनाओं को पढ़ते समय प्रत्येक अध्याय के मूल भाव को समझे तथा सारांश, उद्देश्य एवं भाषा शैली को अपने शब्दों में लिखने का अभ्यास करें। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बताया गया जो गद्य हम लिखते हैं उसके लेखकों, जो लेखक का नाम हुआ, उन्होंने कौन सा रचना की है, उनके बारे में आप पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद उसके सारांश, उद्देश्य उद्देश्य जो होता है उसको अपने भाषा शैली में, अपने भाषा में सीखना, लिखना है फ्रेंड्स, सीखना है और उसे अपने भाषा में ही लिखना है, ठीक है। देखिए अगला पॉइंट है, शब्द रचना के तत्व उपसर्ग हुआ, परसर्ग हुआ, समास हुआ, पर्यायवाची हुआ, तत्सम हुआ, शब्द इत्यादि को नियम एवं परिभाषा को भली भांति समझ ले एवं अभ्यास करें, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या करना है, शुद्धिकरण, परिवर्तनी शुद्धिकरण, अशुद्धियाँ जो उपसर्ग है, परसर्ग है, समास है, पर्यायवाची, तत्सम, इन शब्दों को आप अच्छी तरह पढ़ें और समझें, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। आपका अगला पॉइंट इसमें बताया गया है कि परीक्षा के पूर्व गत वर्ष के प्रश्न पत्र एवं आदर्श प्रश्न पत्र को निर्धारित समय के अंतर्गत पूरा करने का अभ्यास करें। यानी कहने का मतलब तीन घंटा का पेपर है तो उस तीन घंटा में ही आपको सभी प्रश्न का उत्तर आपको देना होता है, ठीक है। ये कैसे आप संभव कर सकते हैं, जब आप अधिक से अधिक मॉडल प्रश्न पत्र हल करेंगे निश्चित समय में, तो आप इस प्रश्न पत्रों का आंसर अधिक समय मतलब समय के अकॉर्डिंग आप दे सकते हैं, ठीक है। देखिए अगला अगला पॉइंट कहा गया है, सर्वप्रथम प्रश्न पत्र को पढ़ ले, प्रश्न पत्र में दिए गए निर्देशों को अच्छी तरह से समझें, समझने के बाद ही उत्तर लिखें, ठीक है। अगला पॉइंट है, वर्णनात्मक प्रश्नों को उत्तर तत्परक एवं स्पष्ट लिखें तथा प्रयास करें कि व्याकरण वर्तनी संबंधी अशुद्धि ना हो, ठीक है। हिंदी का, हिंदी में आपको ध्यान देना होता है, जो अशुद्धियाँ हो उसे दूर करें, ठीक है। अगला पॉइंट है, उत्तर लिखते समय अंक के अनुरूप शब्द सीमा का अध्ययन करें, ठीक है।
अब देखिए जीवन परिचय के बारे में बताया गया है कि जीवन परिचय आपको कैसे लिखना है। देखिए जैसे कबीरदास का लिखना है तो कबीरदास के जन्म स्थान, माता पिता, भाषा शैली, कृत्या, मृत्यु, ये आपको क्या करें फ्लो चार्ट में यदि आप लिख देते, जैसे फ्लो चार्ट में देखते हो किताब में इस तरह देता होगा फ्लो चार्ट में, तो इस तरह पहले याद कर लें और जो इनके बारे में है अपने भाषा में जीवन परिचय लिख सकते हैं। लेकिन ये फ्लो चार्ट आप बना देंगे तो आपका यदि पेपर चार नंबर का है तो पूरा चार नंबर आपको एग्जाम में दिया जाएगा यदि फ्लो चार्ट बना देते हैं तो, ठीक है। कहने का मतलब ये है। देखिए अगला है कि पैराग्राफ आधारित प्रश्न को हल करने से पूर्व एक से अधिक बार अवश्य पढ़ लें और प्रश्न को अच्छी तरह समझ कर ही उत्तर लिखना प्रारंभ करें। अगला पॉइंट, उत्तर लिखते समय व्याकरण के नियमों में विराम चिन्हों, ठीक है, अल्प विराम हुआ, पूर्ण विराम हुआ इत्यादि सावधानी पूर्वक भरें। अगला पॉइंट, निबंध लिखने के लिए, देखिए निबंध के बारे में बताया गया फ्रेंड्स, निबंध लिखने के लिए चयनित प्रकरण को कुछ प्रमुख बिंदुओं में विभाजित कर लेना चाहिए, जैसे प्रस्तावना क्या है, विषय विस्तार क्या है, उपसंहार इत्यादि जो है। निबंध लिखते समय विचारों की क्रमबद्धता, जैसे भाषा शैली हुआ, समय हुआ, शब्द सीमा हुआ का ध्यान अवश्य रखें। विषय पर इतर भटकाव की तरफ न जाएं, ठीक है, इन सभी बातों का ध्यान देना है। अगला पॉइंट है, संस्कृत खंड पर आधारित अवतरण का संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद स्वच्छ, स्पष्ट, सुंदर अक्षरों में लिखें। अगला है, अपने जिले के लिए निर्धारित खंड काव्य के ही प्रश्न का उत्तर उत्तर पुस्तिका में लिखें। चलिए अब फ्रेंड्स सामाजिक विज्ञान के बारे में देख लेते हैं। सामाजिक विज्ञान का पहला पॉइंट इसमें कहा गया है, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत चार विषय जैसे आपका इतिहास हुआ, भूगोल हुआ, नागरिक शास्त्र हुआ, अर्थशास्त्र से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, उनका पुनरावृत्ति करें यानी अधिक से अधिक पढ़ाई करें। अगला पॉइंट है, पाठ्य पुस्तकों का अध्ययन करते समय प्रत्येक अध्याय के विभिन्न पृष्ठों पर बॉक्स में दी गई विषय वस्तु का भी अध्ययन अवश्य करें, ठीक है। इन सभी पॉइंटों को फ्रेंड्स आप जान रहे होंगे। चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे पाठ्य पुस्तक में किसी प्रकार टॉपिक से संबंधित जैसे आरेख, चित्रण एवं ग्राफ आदि को भली भांति समझकर अध्ययन कर लें तथा परीक्षा में उत्तर लिखते समय यथा यथा आवश्यक उनका प्रयोग करें। अगला है, ऐतिहासिक जो घटनाओं संबंधी मुख्य बिंदुओं को क्रमबद्ध रूप से संक्षेप में नोट करते हुए उनको याद रखें, ठीक है। ये पॉइंट बताया गया है फ्रेंड्स, बोर्ड के द्वारा पहली बार ऐसा हुआ है कि बोर्ड ने स्वयं बता दिया है कि आपको किस तरह से पढ़ाई करना चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट है, अर्थशास्त्र एवं भूगोल विषय में आंकड़ों का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें एवं प्रश्नों के उत्तर देते समय यथा आवश्यक उसका प्रयोग करें, ठीक है। देखिए अब इतिहास और भूगोल के बारे में बताया गया है, जैसे इतिहास एवं भूगोल के विषय में निर्धारित जो मानचित्र होता है फ्रेंड्स, मानचित्र संबंधी प्रश्नों का अधिकाधिक अभ्यास करें, यानी मानचित्र आपको पता है कि दस नंबर का पूछता है आपके बोर्ड के एग्जाम में, तो अधिक से अधिक जब प्रयास करेंगे आपको मानचित्र से संबंधित हम वीडियो अपलोड करते रहते हैं, उसको आप ध्यान से देखिएगा। जितने भी प्रश्न कराते हैं सब इंपॉर्टेंट कराते हैं फ्रेंड्स। देखिए आपका अगला पॉइंट कहा गया है कि भूगोल के मानचित्र संबंधी प्रश्नों को दर्शाने के लिए प्रश्न पत्र में दिए गए चिन्हों का ही प्रयोग करें, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे आइए, यहाँ बताए भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र क्या है, जब प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र को अच्छे तरह पढ़ें और उसका उदाहरण जरूर याद करें। देखिए यहाँ पे दे दिया है, इसको आप यहीं पे याद कर लीजिएगा। प्रथम प्राथमिक क्षेत्र कृषि के क्षेत्र में क्या आता है, द्वितीय क्षेत्र में क्या है, तृतीय क्षेत्र में क्या है, इससे प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम बन जाता है। देखिए यहाँ पे प्रश्न पत्र को उत्तर लिखते समय यथासंभव नामांकित चित्रों, रेखांकित रेखा रेखा चित्र एवं आंकड़ों का प्रयोग अवश्य करें, इसके आपके लिए अधिक प्रभावित करेगा, ठीक है। देखिए अगला है प्रश्नों का उत्तर लिखते समय शब्द सीमा का ध्यान अवश्य रखें। जैसे 80 शब्दों में लिखना है, कहीं 150 शब्दों में आंसर देना रहता है, उसी शब्द उन्हीं बातों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अब अगले पॉइंट पे आ जाते हैं विज्ञान के, ठीक। देखिए बोर्ड परीक्षा में विज्ञान विषय में अच्छे अंक प्राप्त करने होते सुझाव, आप अच्छे अंक विज्ञान में कैसे प्राप्त कर सकते हैं। देखते होंगे कि बोर्ड के एग्जाम में आप पूरा का पूरा कॉपी लिख के आते हैं, लेकिन आपको मिलता कितना है, 70 में आप पाते हैं 30 नंबर। तो उसमें आप मिस्टेक क्या करते हैं, उन सभी बातों को यहाँ पे बताया गया है। पहला पॉइंट बताया गया है कि विज्ञान में निर्धारित पाठ्यक्रम को पढ़ते समय समय सारणी का निर्माण जरूर करें, ठीक है। दूसरा है कि विगत वर्षों के बोर्ड परीक्षा के रसायन विज्ञान के प्रश्न पत्र एवं मॉडल प्रश्न पत्रों के पैटर्न को समझें तथा उन्हें हल करने का प्रयास करें। मॉडल प्रश्न पत्र प्राप्त करने हेतु U P M S P dot E D U dot in website पर संपर्क करें, यानी मॉडल प्रश्न पत्र यहाँ पर आपको मिल जाएगा। देखिए कहने का मतलब जो पिछले वर्ष पेपर हो चुका है उसको आप हल कर लें और मॉडल प्रश्न पत्र उसको आप हल करें, जिससे आप एग्जाम में किस प्रकार से आंसर देना आप समझ सकते हैं। अगला पॉइंट इसमें बताया गया है कि अध्यायों के लिए प्रकरणों का बिंदुवार नोट्स बनाएं, ठीक है। चलिए इन सभी बातों को आप देख लीजिए फ्रेंड्स, ये आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए पौधों में लैंगिक जनन के बारे में विखंडन, खंडन, पुनरुद्भव, भवन, मुकुलन, कारिक प्रवर्धन, बीजाणु, ये सभी आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए भौतिक विज्ञान के बारे में यहाँ देखते हैं। भौतिक विज्ञान में क्या बताया गया है, भौतिक विज्ञान से संबंधित प्रकरणों के सूत्रों की सूची बनाएं तथा अंक प्रश्नों के हल करें। यानी कि अब जो आंकिक प्रश्न आता है, देखे होंगे जैसे दर्पण से हुआ, विद्युत से हुआ, आते रहते हैं प्रश्न, उनको आप क्या कीजिए, अधिक से अधिक प्रैक्टिस कीजिए, अधिक से अधिक सवालों को हल कीजिए। और जीव विज्ञान के क्या है, जीव विज्ञान में वर्गीकृत संबंधित अध्यायों को चार्ट के माध्यम से याद करें। प्रकरणों से संबंधित चित्रों को बनाने का प्रयास करें, यानी अधिक से अधिक जो चित्र पूछा है बोर्ड के एग्जाम में उसे आप अधिक से अधिक बना लें, ठीक है। और तथ्यों को रटने का रटना नहीं है आपको, क्या करना है वहाँ पे समझने का प्रयास करें। चलिए अगले वक्त देखते हैं।
परीक्षा कक्ष में ध्यान देने योग्य बात आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि परीक्षा जो परीक्षा कक्ष है उसमें आप बोर्ड के एग्ज़ाम देंगे तो आपको क्या लिखना है और कैसे लिखना है, उन बातों का आपको ध्यान देना है। देखिए पहला पॉइंट है कि परीक्षा देते समय सर्वप्रथम प्रश्न पत्रों को ध्यानपूर्वक आपको क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। पहले क्या करना है, जो प्रश्न पत्र मिलता है उसको ध्यान से पढ़ना है। इन सभी बातों को आप ध्यान से देखिए। दूसरा पॉइंट है, परीक्षा में प्रश्न पत्रों को खंडवार हल करें, यानी खंड के अनुसार कौन सा खंड है उसको हल करें। तीसरा है, परीक्षा में आंकिक प्रश्नों का हल करते समय प्रयोग में किए जाने वाले सूत्र, प्रतीक, इकाई इत्यादि को अवश्य दर्शाना है आपको। चौथे नंबर का है, परीक्षा के दौरान उत्तर यूपी में रासायनिक समीकरण लिखते समय ध्यान दें कि वह संतुलित हो और यहाँ पे आपको ताप का, दाब का, उत्प्रेरक, वर्धक इत्यादि इन सभी बातों का जरूर ध्यान देना है, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका, उत्तर पुस्तिका में सुंदर स्पष्ट सुलेखन उत्तर लिखें, यानी कि आपको राइटिंग वाइटिंग अच्छा होना चाहिए, इसके बारे में बताया है, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट को देख लेते हैं। यहाँ पे साथ चित्र बनाने तथा नामांकन हेतु रंगीन पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं। रंगीन पेंसिल, जैसे पेंसिल भी जैसे ब्लैक में होता है, कई प्रकार के होते हैं, ब्लू होता है, तो रंगीन पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं। सर्वप्रथम सरल प्रश्नों को हल करें तत्पश्चात कठिन प्रश्नों। सबसे पहले प्रश्न पत्र का आप अच्छे प्रकार से पढ़ेंगे, उसमें कौन सा प्रश्न प्रश्न जो आपका सिंपल लगता है सबसे पहले उसी का आंसर आपको लिखना है, ठीक है। देखिए नौवां पॉइंट, समय का ध्यान रखते हुए प्रश्न पत्र को हल करें, ठीक है। प्रश्नों के प्रकारों के आधार पर उत्तर लिखें। ग्यारहवां नंबर, उत्तर को फ्लो चार्ट के माध्यम से प्रदर्शित करने का प्रयास करें। उत्तरों को लिखने के बाद उत्तर पुस्तिका का पुनरावलोकन अवश्य करें, यानी कि आपने जो प्रश्न का आंसर दिया है सही दिया है और कोई प्रश्न का उत्तर छूट नहीं रहा उसको ध्यान देना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे गणित के बारे में देख लेते हैं मुख्य पॉइंट। चलिए यहाँ पे देखते हैं सीधे महत्वपूर्ण सुझाव क्या दिया गया है। सर्वप्रथम गणित के पाठ्यक्रम को अपनी सुविधानुसार बचे हुए दिवसों में विभाजित कर लें, जिसे कठिन टॉपिक के लिए ज़्यादा समय दें, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, मतलब कहने का मतलब कौन सा टॉपिक आपको कठिन लगता है उस टॉपिक पे आप अधिक से अधिक समय दें, जो सिंपल टॉपिक लगता है उस पर कम से कम समय दें, यही बात यहाँ पे कहा गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, अध्याय सूत्रों को सूची बनाकर अपने अध्ययन कक्ष में चिपका लें व उन्हें कंठस्थ करें, यानी सूत्रों को आप याद करने का तरीका बताया है कि फ्लो चार्ट बना के उसको याद करें। अगला पॉइंट बताया गया है, अध्याय संबंधित सभी नियमों एवं मुख्य बिंदुओं को एक साथ नोट कर लें, यानी जो पॉइंट मुख्य है, कहने का मतलब जहाँ से पेपर बनता है आपके एग्जाम उस मुख्य पॉइंटों को एक जगह नोट करके रखें। देखिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट है, पाठ्यक्रम को पुनरावृत्ति करें, यानी किस पाठ्यक्रम के अनुसार कहाँ से टॉपिक से एग्जाम में आपको प्रश्न पूछता है उस टॉपिक को पढ़ना है। संबंधित उदाहरणों एवं प्रश्नों को हल भी करना है आपको। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है त्रिकोणमिति में सर्वसमिका का लिखकर याद करें, ठीक है। ऊंचाई दूरी से पढ़ना है आपको। गणित में जिन टॉपिक्स के लिए अधिक अंक निर्धारित उन टॉपिक से पुनरावृत्ति बार बार करना चाहिए। प्रश्नों को हल करने से पूर्व यह सुनिश्चित कर लें कि अपने प्रश्न आपने प्रश्न सही सही उतारा है अथवा नहीं, इन सभी बातों को देखिए। अब क्या है यहाँ पे मेन पॉइंट बताया है, प्रश्नों को हल करने में आवश्यक सभी चरण जरूर लिखें, यानी कि आपको स्टेप बाय स्टेप लिखना है, ठीक है। अगला है प्रश्नों के हल को स्पष्ट करने में आवश्यक चित्रों एवं ग्राफ का प्रयोग जरूर करना है। परीक्षा में उत्तर पुस्तिका में दोनों तरफ के पेज पर लिखे, दोनों तरफ के पेज पर आपको आंसर लिखना है, ठीक है। अब रफ कार्य करने के बाद एक तिरछी रेखा से काट दें, जैसे कोई चीज़ लिखें उसे तिरछी रेखा से काट जरूर दीजिएगा रफ कार्य करने के बाद। चलिए अगले इंग्लिश में देख लेते हैं। इंग्लिश में क्या है फ्रेंड्स, इंग्लिश में ध्यान देना है आपको कि some use tips for preparation of board exam. Board exam के समय में इंग्लिश में क्या ध्यान देना है, workbook, words and expression के बारे में आपको ध्यान देना है। Do read the passage twice careful, यानी कि आपको जो पैसेज है उसको ध्यान से पढ़ के उसका आंसर देना है। फर्स्ट रीडिंग, देखिए यहाँ पे है कि first reading read the question and then read the passage again, यानी कि आप पहली बार पढ़े फिर उसको दोबारा रीड करें तब उसका आंसर आप उसमें लिखें, ठीक है। अब इसके बाद करना है कि keep underline the key sentences as words to locate the answer easily, यानी कि उस पे से आप जो पैसेज है उसको अच्छे से पढ़ के उसमें से अंडरलाइन कर लें कि उसमें कौन सा आंसर पूछा जा रहा है, ठीक है। अब अगला है कि answer in your own words, यानी जो आंसर देना है अपने शब्दों में देना है, ठीक है, अपने शब्द में ही आंसर का देना है, ये नहीं कि एकदम कोई चीज़ रटे हैं उसी का अपने शब्द पढ़िए उसे अपने शब्दों में आंसर दीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, राइटिंग के बारे में है, यहाँ पे देख लीजिए प्रॉपर फॉर्मेट है, ठीक है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। अब देखिए ग्रामर के बारे में है, ग्रामर का rules, part of speech, narration, voice, active voice, narration, speech, इन सभी से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछेगा। और इसको पढ़ने का तरीका है कि एक चार्ट बनाना, एक टेबल बना के उसको पढ़ें। अगला पॉइंट है कि text book and work book जरूर प्रैक्टिस करें अधिक से अधिक। अब यहाँ पे देखिए लिटरेचर के बारे में बताया है फ्रेंड्स, यहाँ पे इन पॉइंटों का आप पढ़ लें फ्रेंड्स। देखिए अब लेंचो क्वालिटीज़ क्या है, hard working, firm believe in God, wise, optimist, innocent, इन सभी के बारे में आपको अच्छे प्रकार से पढ़ना है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे इन नोटिस को आप देख लीजिएगा, ऑल the best बोर्ड के द्वारा बता दिया गया है। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मेन पॉइंट ये आता है कि आपको पहली बार बोर्ड ने ये नोटिस जारी करके सुझाव दे दिया गया है कि आपको किस प्रकार से प्रत्येक विषय की तैयारी आपको करना है। इन बातों का ध्यान देके यदि आप पढ़ाई करते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में टॉप कर जाएंगे, ठीक है। ये मेन पॉइंट था फ्रेंड्स, सभी विद्यार्थियों के लिए ये मेन पॉइंट था। इसी बातों को ध्यान रखते हुए आप अपनी तैयारी करें। ठीक है, आपके समय जितना समय बचा है उन समय में आप अच्छे से समय का यूटिलाइज करते हुए अपनी तैयारी अच्छे से करें। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब।